Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है स्टेट सिलेक्शन बोर्ड एसएसबी की तरफ से। तो एसएसबी ने आप लोगों का Revised Answer Key को रिलीज़ कर दिया है, जैसे कि आप लोग ये नोटिस देख पा रहे हैं। तो आपका जो भी सब्जेक्ट है उसका Revised Answer Key आप इस वीडियो से चेक कर सकते हैं। तो ये नोटिस आया है कल यानी 16 दिसंबर को, नोटिस नंबर है 1371। तो आप लोगों को आने वाले जो भी एसएसबी के रिक्रूटमेंट प्रोसेस में जो भी सारे स्टेप्स हैं, जो भी प्रोसेसेस हैं, वो सभी के वीडियो अपडेट पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को खास करके प्रेस करके रखें, ताकि जैसे भी मैं कोई वीडियो बनाऊं तो आप लोगों को तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। क्योंकि मैं अभी एसएसबी का वेबसाइट को फ्रिक्वेंटली ट्रैक कर रहा हूं, मॉनिटर कर रहा हूं, तो आप सभी को जो भी अपडेट रहेंगे मैं तुरंत आके वीडियो बना के दूंगा, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें। तो चलिए देखते हैं क्या है नोटिस में। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे बताया गया है consequent upon completion of the written examination for recruitment of lecturers for non government aided colleges of the state in pursuance of advertisement number on third December, subject wise answer key to the questions were uploaded in the official website of the state selection board. आप लोगों को मालूम है 3 तारीख को एग्जाम हुआ था, उसके बाद ठीक उसके एक घंटे के अंदर अंदर सब्जेक्ट वाइज आंसर की को रिलीज कर दिया गया था। उसके बाद objection to the said answer key were invited from the candidates up to 5 PM of 6 December vide notice number. तो आप लोगों को मालूम है उसके बाद बाद आपका तुरंत ही 6 तारीख तक, 6 तारीख 5 बजे तक आप लोगों का ऑब्जेक्शन लिया गया था। उसके बाद all objection received within the timeline and accompanied with requisite amount of bank draft have been considered by the subject expert and as per their recommendation the answer sheets have been evaluated and the list of provisionally shortlisted candidates has been notified. Now the same is uploaded for the information of candidate. तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि अभी जो आप लोगों का कल ही जो मेरिट लिस्ट आया है वो मेरिट लिस्ट आपका Revised Answer Key को देखते हुए ही बनाया गया है। तो आप ऐसा मत सोचिएगा कि पहले मेरिट लिस्ट आया है उसके बाद Revised Answer Key आया है, मतलब और एक मेरिट लिस्ट आने वाला, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला, क्योंकि अभी जो मेरिट लिस्ट बना है वो Revised Answer Key को देखते हुए सब्जेक्ट एक्सपर्ट के द्वारा उसको पूरा आप लोगों का चेक करते हुए ही बनाया गया है। तो ये आप लोगों का अभी के लिए मान के चले ये फाइनल है। उसके बाद आप लोगों का सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन होगा, देन आप लोगों का इंटरव्यू का डेट आएगा, ठीक है। तो इसके लिए भी अभी डेट डेट्स आना बाकी है, तो आप लोग चैनल को फ्रिक्वेंटली ट्रैक करते रहिए। मैं जैसे भी वीडियो बनाऊँ आप लोगों को तुरंत नोटिफिकेशन मिले। तो चलिए देखते हैं कौन सा कौन सा सब्जेक्ट का आप लोगों का चेंजेस हुआ है या फिर रिवाइज हुआ है। देखिए एंथ्रोपोलॉजी, यहाँ पे एक चीज़ मैं बता दे रहा हूँ, जहाँ पे भी स्टार मार्क होगा, स्टार मार्क वाला जो भी क्वेश्चन नंबर में स्टार मार्क होगा वहाँ पे आप लोगों को फुल क्रेडिट दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एंथ्रोपोलॉजी में कहीं पे भी जहाँ पे भी आपका जो भी सब्जेक्ट है वहाँ पे पॉज करके देखेंगे तो एंथ्रोपोलॉजी में कोई भी चेंजेस हुआ नहीं हुआ है। इसका मतलब ये एज इट इज़ जैसा पहले था वही सेम टू सेम है, तो इसमें कोई भी चेंजेस नहीं हुआ है, ठीक है। उसके बाद देखिए बायोटेक्नोलॉजी का देख सकते हैं, जहाँ कहीं पे भी जो भी सब्जेक्ट है आप Revised Answer Key को चेक कर सकते हैं। यहाँ पे भी किसी भी तरह का रिवीजन नहीं हुआ है।
उसके बाद देखिए बॉटनी, बॉटनी में भी देख सकते हैं यहाँ पे भी कहीं पे भी स्टार मार्क नहीं दिया गया है और नीचे भी कुछ भी नहीं लिखा गया, तो इसका मतलब ये भी रिवाइज नहीं हुआ है। उसके बाद देखिए लेकिन केमिस्ट्री में चेक करेंगे तो केमिस्ट्री में 53 यहाँ पे एक रिवीजन हुआ है, स्टार मार्क दिया गया है। उसके बाद 82 क्वेश्चन में, ठीक है। तो जहाँ कहीं भी आपका सब्जेक्ट है वहाँ पे पॉज करके आप चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे क्या लिखा गया देखिए, स्टार मार्क का मतलब है full marks have been awarded to all candidates irrespective of attempting और नॉट अटेम्प्टिंग द क्वेश्चन. अगर मान लीजिए आपने एग्जाम के टाइम में कंफ्यूज होकर ये क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं किया था क्योंकि इसका आंसर शायद गलत हो गया हो या फिर कुछ भी हो गया हो, फिर भी आपको इसका फुल मार्क दिया जाएगा, यानी कि अभी जो मेरिट लिस्ट आया है आपको फुल मार्क दे के ही आया है, ठीक है। उसके बाद इसका मतलब केमिस्ट्री का आप लोगों का रिवाइज हुआ है। उसके बाद कॉमर्स का भी देख सकते हैं 58 क्वेश्चन का हुआ है, तो इसका मतलब ये भी रिवाइज हुआ है। देन इकोनॉमिक्स का देखते हैं, यहाँ पे 62 क्वेश्चन में स्टार मार्क दिया गया है, जहाँ कहीं भी, भी हो सकता है। और यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 21 में ए और सी, यानी कि जो लोग ए किए होंगे या सी किए होंगे उनको मार्क्स मिला होगा, लेकिन बी और डी वाले को नहीं मिला होगा, ठीक है। स्टार मार्क वाले में सभी को मिला होगा, लेकिन जहाँ पे दो दो ऑप्शन देखने को मिल रहा है वहाँ पे सिर्फ जो लोग ए और सी किए होंगे उनको ही मिला होगा, ठीक है। तो या उसके बाद देख सकते हैं एजुकेशन, एजुकेशन में आप लोगों का किसी भी तरह का मॉडिफिकेशन या फिर रिवीजन नहीं हुआ है, इसीलिए यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा गया है या फिर कोई भी स्टार मार्क नहीं दिया गया है। उसके बाद इंग्लिश, इंग्लिश में भी नहीं हुआ है, नो रिवीजन। देन ज्योग्राफी, यहाँ पे भी नो रिवीजन। जियोलॉजी, उसके बाद यहाँ पे भी नो रिवीजन। हिंदी में, हिंदी में भी नो रिवीजन। उसके बाद हिस्ट्री, हिस्ट्री में हुआ है, हिस्ट्री में रिवाइज हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर 77 में रिवीजन हुआ है। उसके बाद देखते हैं next home science, home science में देखिए क्वेश्चन नंबर 43 में सी डी दिया गया है। उसके बाद आ, और कहीं पे भी रिवीजन तो नहीं हुआ है। देन उसके बाद I R P M, यहाँ पे भी कोई तरह, किसी भी तरह का रिवीजन नहीं हुआ है। उसके बाद लॉ, लॉ का भी कुछ, कुछ भी रिवीजन नहीं हुआ है, शायद मैं कहीं पे छोड़ भी दे रहा हूँ तो आप लोग यहाँ पे पॉज करके भी देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद लाइब्रेरी, लाइब्रेरी साइंस का देख सकते हैं, इसमें यहाँ पे डी दिया गया है 14 डी को, शायद इसको पेस्ट किया गया है, कुछ इस तरह लग रहा है यहाँ पे, लेकिन कुछ भी रिवीजन नहीं हुआ है। देन लॉजिक एंड फिलोसफी, यहाँ पे भी कुछ भी रिवाइज नहीं हुआ है, फिर भी आप लोग चेक कर लीजिएगा। मैथमेटिक्स यहाँ पे हुआ है, क्वेश्चन नंबर 32 में दिख रहा है स्टार मार्क, यानी कि फुल मार्क दिया गया है, अटेम्प्ट किए हैं या फिर नहीं। उसके बाद उड़िया, उड़िया में नहीं हुआ है। फिजिक्स, फिजिक्स में हुआ है 32, यहाँ पे फुल मार्क दिया दिया जाएगा। उसके बाद पॉलिटिकल साइंस, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 42 का डबल आंसर है और यहाँ पे भी स्टार मार्क 49 में दिया गया है, ठीक है। तो उसके बाद साइकोलॉजी, यहाँ पे भी क्वेश्चन नंबर 8 में था, तो ये भी रिवाइज हुआ है। संस्कृत, संस्कृत में कुछ भी रिवीजन नहीं हुआ है। देन सोशियोलॉजी, यहाँ पे भी कुछ रिवीजन नहीं हुआ है। स्टैटिस्टिक्स, यहाँ पे भी कुछ भी रिवीजन नहीं हुआ है। देन तेलुगु, उसके बाद इसमें भी कुछ रिवीजन नहीं हुआ है। देन जूलॉजी, जूलॉजी में भी आपका कुछ भी रिवीजन नहीं हुआ है। यहाँ पे सी डी दो ऑप्शन है, तो सी डी यानी आप लोगों का इसमें दो आंसर दिया गया है, ठीक है। तो आपका जो भी सब्जेक्ट है वहाँ पे पॉज करके आप लोग चेक कर सकते हैं। तो ये था क्विक अपडेट आप सभी के लिए। तो आप लोगों को मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है ताकि जैसे भी कोई भी अपडेट आए आप लोगों को तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए, क्योंकि मैं अभी फ्रिक्वेंटली, अ, ट्रैक मॉनिटर कर रहा हूँ एसएसबी का वेबसाइट को। तो आने वाला जो भी प्रोसेस है, जैसे कि आप लोगों का सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन किस तरह से होगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, उसके बाद आप लोगों का इंटरव्यू किस तरह से प्रिपेयर करेंगे, उसके बाद आप लोगों का ओरिएंटेशन वगैरह किस तरह से होगा, चॉइस सिलेक्शन, उस सभी के बारे में मैं वीडियो बनाने वाला हूँ, वो भी डिटेल वीडियो बनाने वाला हूँ। इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.